हेलो एवरीवन तो चलिए आज आपको लेके चलते हैं PUNJAB PATHANKOT में स्थित मट्टी कोट में मुक्तेश्वरा नाम का जो मंदिर है। कहा जाता है कि ये मंदिर पांडवों ने अपने अज्ञातवास काल के दौरान बनाया था और ये जो आपको बगल में चट्टान दिख रही है, ये पहाड़, इसके अंदर ही उन्होंने मंदिर बना रखा है। तो चलिए आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। ये है शिवलिंग शिवजी, जिनके की पांडवों ने उपासना की थी अज्ञातवास काल में और उस समय उन्होंने ये मंदिर बनवाया था। मंदिर बनवाया क्या था, बना, खुद ही बनाया होगा शायद, क्योंकि जब वो अज्ञातवास में थे तो उस समय वो पांच जने ही थे और साथ में उनकी द्रौपदी थी, तो संभव है कि उन्होंने स्वयं ही ये मंदिर बनाया होगा। तो आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। और देखिए मंदिर कितना पुराना है और बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ जो है मंदिर के साथ नहीं हुई है, ये सही बात है, क्योंकि अच्छा है इस तरह से अगर हो तो मंदिर की जो है अपनी जो नेचुरल मतलब उसका प्राकृतिक जो है वो ख़राब नहीं होता है। और सामने जो है पुजारी जी बैठे हैं दर्शनार्थियों को प्रसाद देने के लिए, टीका करने के लिए। और देखिए आप मंदिर के इस इन स्तंभों को, दीवारों को, मूर्तियों को देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मंदिर वाकई में उसी काल का है और उसी समय का है, है ना। तो देखिए मंदिर कितना सुंदर है, मतलब साफ़ सफाई उतनी नहीं रखी गई है, हो सकता है इसमें प्रशासन का थोड़ा ढील है या जो भी आप कहिए, लेकिन मंदिर बहुत ही सुंदर था। आप देखिए कि ये जो चट्टानें हैं, ये देखिए ये है धुनी स्थल, यहाँ पे बाबा जी के लिए मतलब शिव जी के धुनी रमाई जाती है। और मूर्तियाँ देखिए और ये खंभे देखिए, और यहाँ पे इस द्वार के ऊपर मैं आपको दिखाऊं, ये मूर्तियाँ देखिए आप छोटी-छोटी किस तरह से इनको पहाड़ में मतलब पर्वत के जो शिलाएँ हैं उस पे ही गोद के बनाया गया है। तो चलिए आप सभी ने अब दर्शन कर लिए होंगे, अब चलते हैं हम बाहर की तरफ। बाहर ये जो मंदिर असल में स्थित है, जो चट्टान है, जो चट्टान में मंदिर बनाया गया है वो इस नदी, ये डैम है, ये नदी में जो पानी दिख रहा है असल में रंजीत सागर डैम का पानी है। तो यहाँ पे अब बहुत संभावना है कि नदी का पानी छोड़ने से, डैम जो है का पानी छोड़ने से मंदिर नदी में मतलब डैम के पानी में आ सकता है। जिस दिन हम लोग गए थे उस दिन भी यहाँ पे काफ़ी सारे इंजीनियर्स आ रखे थे, तो पंकज से वो लोग बात कर रहे थे, डिस्कस कर रहे थे। पंकज मतलब जब उन्होंने बात की तो वो यही कह रहे थे कि हम कोशिश कर रहे हैं कि मंदिर को बचाने की बहुत मतलब अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि मंदिर ना आए। और कुछ साल पहले यहाँ के लोगों ने भी काफ़ी मतलब जुलूस वुलूस निकाला था कि जिससे कि मंदिर जो है बचा रहे। संभव सी बात है, मतलब जाहिर सी बात है कि इस तरह के हमारे जो मंदिर है, धार्मिक स्थल है, इस तरह नष्ट नहीं होने चाहिए। ये हमारा श्रद्धा का प्रतीक होता है। देखिए आप देख सकते हैं कि इन्हीं चीज़ों से ये जो चीज़ें हैं, पुरातत्व चीज़ें हैं या मंदिर है, धार्मिक स्थल है, यही चीज़ें हैं जो हम अपने आने वाली पीढ़ियों को दिखा सकते हैं, जिससे हम अपनी सभ्यता बचाए रख सकते हैं। तो चलिए पहले अब आप लोगों को लेके चलते हैं पांडव ध्यान कक्ष में। यहाँ पे जो सीढ़ियाँ आप देख रहे हैं ये आ, उसी समय की बनी हुई है। आपको देख के पता ही चल रहा होगा ये जो दीवार है शायद ये बाद में बनाई गई है, ये उस समय का नहीं लग रहा है। तो ये देखिए पांडव ध्यान कक्ष है, यहाँ पे पांडव उस समय में बैठ के ध्यान करते होंगे, प्रभु का, भगवान जी का ध्यान करते होंगे। ये देखिए ये चित्र तो खैर अभी लगाया गया है इसमें, ऐसा नहीं है। देखिए दीवारें देखिए कितनी मतलब पुरानी है, कुछ उनमें रंग रोगन जानबूझ के ही नहीं किया गया है ताकि उसका जो अपना प्राकृतिक मज़ा कह सकते हैं, नेचुरलपन कह सकते हैं, वो ख़राब ना हो। बस कुछ कैमरा वैमरा लगा दिया हो सकता है कुछ किसी मतलब होते हैं ना लोग थोड़ा सा कुछ करने की अपनी तरफ से कोशिश करते हैं तो जैसे चोरी हो गया, कुछ भी हो गया, आप समझ सकते हैं, तो इसीलिए नहीं जो है ये लगाया गया होगा। तो यहाँ पे देख ही सकते हैं आप ये दीवारों को, इन खंभों को, ये देखिए कितना पुराना है और जिस तरह के उसमें कार्य हो रखा है, कारीगरी हो सकती है, आप समझ ही सकते हैं कि बहुत पुराना काम है, मतलब आज से हज़ारों साल पहले किया गया कार्य होगा। तो चलिए अब अब हम चलते हैं पांडव उपासना कक्ष की तरफ। मतलब पांडव उपासना कक्ष का मतलब कि यहाँ पे वो बैठ के भगवान जी का पूजा करते होंगे, उपासना करते होंगे। आ, दो मंदिर इस तरह के बने हुए हैं, एक उस तरफ जो हाँ जहाँ पे हम पहले गए थे, उसके बाद यहाँ पे। तो ये दोनों ही मंदिर जो है पांडव द्वारा बना गया है। ये देखिए आप देख सकते हैं उपासना कक्ष है और ये शिवलिंग की स्थापना उन्होंने यहाँ पे भी की थी। तो देखिए कितना मतलब पुराना मंदिर है और बहुत अच्छा लग रहा है। इस तरह की चीज़ें देखने को बहुत हमें मिलती है। पांडवों ने देखिए, चाहे फिर ये PUNJAB में PATHANKOT में हो या उत्तराखंड में आप लाखा मंडल में हो, इस तरह के उन्होंने शिव जी के बहुत सारे मंदिर बनाए हैं। तो इससे हमें पता चलता है कि वो शिव भक्त रहे होंगे। चलिए तो अब बाहर की तरफ चलते हैं। ये देखिए ये है रंजीत सागर डैम का पानी जो कि इस मंदिर के हो, से होके गुजरता है। तो अब जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि संभावना है कि इसको जो है पानी के में आ जाइए डैम के पानी में, लेकिन कोशिश पूरी की जा रही है कि ऐसा ना हो। और इस समय ये देखिए आप, ये जो आपको रूम सा दिख रहा था, कमरा सा, वो वहाँ पे महिलाओं का नहाने का कक्ष है वो। और यहाँ के जो लोकल लोग हैं इसको अर्ध गंगा भी कहते हैं और यहाँ पे आके नहाते हैं। जो कहते हैं, ऐसी मान्यता है कि जो हरिद्वार नहीं जा पाते तो यहाँ पे आके वो लोग स्नान करते हैं। बाहर पुरुष लोग जो है स्नान करते हैं और अंदर ये ये जो रूम दिख रहा था छोटा सा नीचे, उसमें महिलाएँ। और ये जो प्रांगण दिख रहा है यहाँ पे ये लंगर होता है, यहाँ पे लंगर चलता ही रहता है। आप कभी भी किसी दिन भी आ जाइए, यहाँ पे लंगर चलता रहता है। और देखिए इस समय सूर्यास्त का समय हो रहा था, कितना सुंदर नज़ारा दिख रहा है। और हम तो, मैं तो यही कामना करेंगे, करूँगी और हम यही कामना करें कि मंदिर जो है इसी तरह बना रहे।